नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका Krishi Jagran यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको एक ऐसे गांव के बारे में बताएंगे जहां हर साल 30 लाख से ज़्यादा जहरीले सांप पैदा किए जाते हैं। शंघाई। खेतों में अन्न, दालें, तिलहन और सब्जियां पैदा की जाती है। चिकन और अंडों के लिए मुर्गी फार्मिंग की जाती है। बकरी और मछली पालन किया जाता है। क्या आपको मालूम है कि सांप पालन भी किया जाता है? हमारे पड़ोसी देश चीन में लोग जहरीले सांपों की खेती करते हैं और वो भी लाखों की संख्या में। चीन एक गांव में हर साल 30 लाख जहरीले सांप पैदा किए जाते हैं। चीन के जिसिकियाओ गांव में बाकायदा Snake Farming की जाती है। इस गांव की कुल आबादी एक हज़ार के आसपास है। कैसे हुई शुरुआत? जिसिकियाओ गांव में पहले चाय, जूट और कपास की खेती होती थी, लेकिन आज न केवल चीन बल्कि पूरे विश्व में इसे Snake Farming के कारण जाना जाता है। इस गांव में Snake Farming की शुरुआत गांव के ही एक किसान योंग होंग चैंग ने की थी। होंग चैंग ने बताया, जब वो युवा थे तो गंभीर रूप से बीमार पड़ गए। इलाज के लिए उन्हें सांप की ज़रूरत थी, जिसके लिए उन्होंने एक जंगली सांप को पकड़ा। इसी दौरान उन्हें सांप से जुड़े कारोबार का ख्याल आया। हर शख्स पैदा करता है तीस हज़ार सांप, यानी गांव का औसतन हर शख्स पूरे साल में लगभग तीस हज़ार सांप पैदा करता है। यहाँ पाले जाने वाले सांपों में विशाल अजगर, खतरनाक कोबरा और जहरीले वाइपर सहित कई जानलेवा सांप शामिल हैं। स्थानीय लोगों को जिस सांप से सबसे ज़्यादा डर लगता है वो है फाइव स्टेप स्नेक। इसका नाम फाइव स्टेप रखे जाने के पीछे भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। आम लोगों का मानना है कि इस सांप के काटने के बाद इंसान महज पाँच कदम चल पाता है और उसकी मौत हो जाती है। सांप के मीट के शौकीन हैं चीनी। यहाँ सांपों की खेती उनके मांस और शरीर के अन्य अंगों के लिए की जाती है। सांप का मीट चीन में शौक से खाया जाता है। साथ ही सांपों के शरीर के अंगों का उपयोग दवाओं के निर्माण में भी होता है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।